Hi everyone, welcome welcome back to my channel. मैं हूं रंजना और आप देख रहे हैं Ranjana Aura. So guys, I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बहुत अच्छे से winters एंजॉय कर रहे होंगे। आज की गाइज जो वीडियो है ना, वो है एक बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो जो हमेशा गाइज मेरी बकेट लिस्ट में रहती है कि कुछ मेरे pigmentation के लिए बताइए, कुछ मेरे melasma के लिए बताइए, डार्क स्पॉट के लिए बताइए। सो, आज मैं आपके लिए एक ऐसी होम रेमेडी लाई हूँ गाइज जो आपकी इन सभी चीज़ों पर वर्क करेगी। I don't know कि वो रेमेडी इतनी ज़्यादा इनफेमस क्यों है। अगर मेरा बस चलता गाइस तो मैं उसको जितने भी कॉस्मेटिक्स या beauty चीज़ों के लिए हम यूज़ करते हैं अपनी beauty को बढ़ाने के लिए, उन सभी में मैं उस एलिमेंट को ज़रूर यूज़ कराती। यस गाइस, आप लोगों को बहुत अच्छे से पता होगा, हो सकता है कि गाइस ये जो प्रोडक्ट है ना, ये है मेरे हाथ में आलू। अगर मैं इसकी बात करूं तो इसमें इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें पाई जाती हैं आपकी स्किन के लिए कि आपकी कम से कम पाँच से सात प्रॉब्लम्स जो मेजर होती हैं वो अकेला गाइज ये सही कर सकता है। इसमें गाइज होता है vitamin A, B, C, manganese, इसके साथ साथ इसमें प्रचुर मात्रा में होता है हमारा vitamin C. And vitamin C is a element guys जो अगर आप कुछ भी सर्च करोगे ना उसमें ये चीज जरूर आएगा कि हाँ विटामिन सी आप यूज कीजिए तो आपकी स्किन की ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इसीलिए मैं कह रही हूँ गाइज इसमें इतनी अच्छी अच्छी चीजें हैं, A, B, C, manganese and all thick. अभी तो मैंने इसकी आधी प्रॉपर्टी गिनाई है गाइज। इसमें इतनी ज्यादा अच्छी चीजें हैं कि ये आपकी स्किन की इन सभी प्रॉब्लम पे नेचुरली ये बहुत अच्छा गाइस ब्लीचिंग एजेंट कह लीजिए या कह लीजिए नेचुरली ये आपकी स्किन को वाइटन बनाने में, ब्राइटन बनाने में हेल्प करता है। इवन गाइस इसकी बहुत सारी रेमेडी में इसको यूज करके आप अपनी एजिंग साइन पे भी कंट्रोल कर सकते हैं। And one more thing guys, वैसे तो मैं इस पे वीडियो आगे बनाने वाली हूँ क्योंकि ये अगेन मेरी बकेट लिस्ट में है कि अंडर आई एरिया पे जो भी आपका ये पफीनेस हो जाता है या आपकी लाइंस दिखती हैं, डार्क सर्कल हो जाते हैं, यहाँ पे जो लाइंस दिखती हैं, इन सभी पे भी ये मैं बताऊंगी आगे किसी और वीडियो में। बट अभी मैं आपको ये बताऊं कि गाइस अगर आपको melasma है या pigmentation है या ब्राउन स्पॉट है या बहुत ज्यादा बड़े वाले pigmentation है, मतलब hyperpigmentation हो चुकी है आपको, सनटैन है, इस पे भी ये बहुत अच्छे से वर्क करेगी। मेरी आज की रेमेडी गाइस पूरी ध्यान से देखिएगा कैसे अप्लाई करना है, कब अप्लाई करना है, ये सारी चीजें मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगी। बट गाइस चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। उससे पहले बहुत छोटी सा रिक्वेस्ट है, प्लीज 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 इस तरह की beauty वीडियो देखने के लिए मेक श्योर कि अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। एंड गाइस वीडियो में आगे भी आप नोटिफिकेशन लेते रहें, उसके लिए बेल आइकन प्रेस जरूर कर दीजिएगा। Now guys चलिए देखते हैं कि इस रेमेडी को कैसे बनाना है, कैसे अप्लाई करना है।
सो गाइज आपको क्या करना है, आपको लेना है पोटैटो, उसको बहुत अच्छे से आप क्लीन कर लीजिए एंड then guys आप या तो ग्राइंड कर लीजिए या आप उसको बहुत अच्छे से घिस लीजिए। बेसिकली गाइस आपको क्या करना है, आलू का जूस चाहिए। तो मैंने यहाँ पे गाइस ग्राइंड किया है और ग्राइंड करने के बाद गाइस आपको इसको छानना होगा, तभी आपको पोटैटो का जूस मिलेगा। तो यहाँ पे गाइस मैंने लिया था मीडियम साइज़ का एक पोटैटो, आप अपने हिसाब से ले लीजिए। और यहाँ पे जो गाइस आप पल्पी मिक्सचर देख रहे हैं, इसको बहुत अच्छे से प्रेस करके आपको पोटैटो का जूस निकालना है। और इस पल्पी मिक्सचर को आपको फेंकना नहीं है गाइस, इस पल्पी मिक्सचर को आप एक बॉडी देके, जैसे कि आप इसमें बेसन मिला सकते हैं या मुल्तानी मिट्टी लगा मिला सकते हैं, और इसको आप अपने नीट एंड क्लीन के चेहरे पर अप्लाई कर सकते हैं एज अ फेस मास्क। बहुत अच्छे से वर्क करता है ये। तो यहाँ पे गाइस आप देख ही रहे हैं कि हमारा आलू का जो जूस है वो ऑलरेडी प्रिपेयर है। अब इसी आलू के जूस से गाइस हम ट्रीट करने वाले हैं अपने melasma को, pigmentation को, डार्क स्पॉट, ब्राउन स्पॉट, इन सभी चीज़ों को। तो यहाँ पे जूस को हमने ले लिया है एंड गाइस अब हमारी रेमेडी प्रिपेयर होने वाली है। सो, सबसे पहले गाइस आलू के जूस को लेना है। यहाँ पे मैंने आधा चम्मच लिया है गाइस, एक चम्मच लिया है, आधा लेमन का जूस था ये। और इसको हम मिलाएंगे गाइस हनी के साथ में। हनी गाइस आप सभी को पता है बहुत नेचुरली कहते हैं ये आपको मॉइस्चराइजेशन देता है, साथ ही साथ गाइस इसमें हीलिंग प्रॉपर्टी होती है। आलू का ये जूस लेंगे हम और एक से डेढ़ चम्मच गाइस हम आलू का जूस लेंगे। यहाँ पे आप देख ही रहे हैं मैंने छोटा चम्मच लिया है, आप अगर बड़ा चम्मच लेंगे तो आपको एक ही रिक्वायर्ड होगा। तो यहाँ पे उसके बाद गाइस बहुत ज़्यादा मत लीजिएगा, यहाँ पे मैंने लेमन का जूस लिया है एंड आपको अगर लेमन सूट नहीं करता तो आप लेमन मत लीजिएगा, मुझे सूट करता है तो मैंने थोड़ा सा यहाँ पे लेमन लिया है। इसके साथ साथ गाइज हम ना इसमें जो हनी का क्वांटिटी है वो अप्रॉक्स एक चम्मच रखेंगे। गाइज यहाँ पे ठंडा बहुत है इस एरिया में तो हनी आपको इस तरह से दिख रहा है, वैसे ये गर्मियों में इस तरह से नहीं दिखता है। ये प्रिपेयर हो गया गाइज हमारा पोटैटो हनी फेस मास्क। अब इसको लगाने का जो तरीका है गाइज, इसको ना आप हाथ से लगा सकते हैं और ना ही आप इसको ब्रश से लगा सकते हैं। यस, आप इसको कॉटन पैड से लगाएंगे गाइज। जैसे आप क्लिनजिंग करते हैं सेम उसी तरह से आपको करना है। अच्छे से गाइज इसको आप डिप कीजिए इस फेस मास्क वाले लिक्विड में और बहुत अच्छे से अपने जहाँ पर भी आपको चाहिए वाइटनिंग, ब्राइटनिंग या जहाँ पर भी आपको pigmentation है, hyperpigmentation है, डार्क स्पॉट है, वहाँ पर बहुत अच्छे से इसको अप्लाई कीजिए। और आप इस मिक्सचर को ना एक नहीं कई कोट में भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे गाइस थोड़ा सा जैसे ही सूखने लगा वैसे ही मैंने यहाँ पे रीकोट कर दिया है।
आप इसको बहुत अच्छे से रिच 20 टू 25 मिनट तक गाइज ज़रूर रखें। लगाने का टाइम गाइज मैं ऑलवेज आपसे कहूँगी कि आप इसको ट्रीट करने के बाद या इस ट्रीटमेंट करने के बाद प्लीज़ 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 सन के कांटेक्ट में कभी ना जाएं। 25 मिनट के बाद गाइज आपको प्लेन वाटर से इसको हटा देना है। माइल्ड फेस वॉश आप यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस मिक्सचर को गाइज आप ताज़ा ही ताज़ा यूज़ कीजिएगा, मतलब कि आप जब भी इसको बनाएं एक दिन में दो बार अप्लाई कर लीजिए। सो ये बेटर रहेगा कि आप इसको फ्रेश ही यूज़ कीजिए। यहाँ पे गाइज मैं आपको दिखा भी रही हूँ कि एक ही बार में आपका ये कितने अच्छे से क्लीन कर देगा। मैंने यहाँ पे गीले कपड़े से पोंछ लिया है, मैंने यहाँ पे वॉश नहीं किया है। यहाँ पे गाइज मैंने हैंड में आपको करके दिखा दिया है, लुक कितना अच्छा पहली बार में विजिबल रिजल्ट है। अगर आप इस फेस मास्क को चेहरे पर यूज़ करते हैं गाइज तो मेक श्योर कि इसको अप्लाई करने से पहले आपका चेहरा बहुत अच्छे से क्लीन हो, मतलब उस पर किसी भी तरह का डर्ट, डस्ट या मेकअप वगैरह ना हो। पहली बार में गाइज आप इसको एज अ क्लिनजर यूज़ कीजिए और दूसरी बार गाइज इसको एज अ फेस मास्क इसी कॉटन पैड से अप्लाई करिए। अप्लाई करने के बाद गाइज आपको इसको ना गुड 20 टू 25 मिनट तक रखना ही चाहिए। उसके बाद गाइज आप चाहिए तो प्लेन वाटर से धुलिए या गाइज आप क्या कीजिए गीले कपड़े से पोंछ भी सकते हैं। और पोंछने के बाद गाइज आप अगर इसको नाइट में यूज़ कर रहे हैं तो ओवरनाइट आप रखिए, बहुत अच्छा है, नहीं तो आप प्लेन वाटर से क्लीन कर लीजिए। इसके बाद गाइज जो बेस्ट मेथड मैं आपको बताना चाहूँगी वो यही चाहूँगी कि आप नाइट में इसको यूज़ कीजिए। नाइट में यूज़ करने से आप इसका होल बेनिफिट ओवरनाइट ले सकते हैं। और ये भी रहेगा गाइज कि किसी भी तरह का आपको एलर्जी या किसी भी तरह का सेंसेशन या रैशेस वगैरह नहीं होंगे, वैसे ये नेचुरल है।
सो या गाइज, ये थी मेरी आज की रेमेडी। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो, आपको हेल्पफुल लगी हो, तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड इस तरह की ब्यूटी वीडियो देखने के लिए मेक श्योर कि अब तक आपने नोटिफिकेशन बटन भी ऑन जरूर कर दिया है। नाउ गाइज मैं अब मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then love you guys, bye bye.